हेलो दोस्तों मेरे नाम है वीजे इस चैनल न्यो गैजेट्स यूज में आपका स्वागत है यहाँ पर इंडिया में जो भी फॉन लॉंच हो रहे न मतलब जो पब्लिसिटी करने का एक वाइदा है न मतलब मज़ा ही जो कुछ अवलग है हाइस रिफ्रेश्ट दे रहे हैं त 60Hz refresh rate, screen refresh rate, 90Hz screen refresh rate and 120Hz refresh rate मतलब मेरे पास अवेलेबल है यहाँ पर दो फोन जो की है 120Hz refresh rate मतलब एक Redmi का K30 अवेलेबल है और POCO का X2 अवेलेबल है मतलब दोनों होई device सेम है यार लेकिन हम यहाँ पर कंपेजन का एक बहुत अच्छा option है हमारे पास क्योंकि दोनों फोन 120Hz पर क रखेंगे एक फोन को जो है 120 पर रखेंगे तो हमें जो है स्मूथ नेस पता लग पाएगी कि इस्क्रीन रिफ्रेश्ट में जो है कितना आप कुछ है फरग देखने को मिलेगा और तीसरा फोन है हमारे पास 90 हर्स रिफ्रेश्ट के साथ में जो कि है अब देखते हैं कि 60 हर्स रिफ्रेश रिफ्रेश्ट जो है या फिर 120 हर्स रिफ्रेश्ट स्क्रीन रिफ्रेश्ट में मिलेगा मतलब 6290, 92120 में कितना कितना कुछ है difference देखने को मिल आता है तो देखते हैं ही वीडियो, enjoy कीजिए, मज़ा आने वाला है देखो हैं सबसे पहले बात करते हैं, यह जो है technology कहां से start हुई मतलब technology तो काफ़ी time से आ रही है 60Hz मतलब जिसको पहले knowledge थी, मतलब tech youtube पर होता है उनको पता ही होता है कि 60Hz इसमें डिस्पले में आती है लेकिन वहाँ पर कोई भी reveal नहीं करता है, 2017 की बात करते है जो यहाँ पर पहले सभी phone में 60Hz आया करती थी लेकिन जब से OnePlus 7 Pro आया था तो वहाँ पर उन्होंने 90Hz डिस्पले दीती मतलब screen refresh rate 90Hz कर दीती तो वहाँ पर क्या हुआ, मतलब एक high segment के जो premium phone थे वहाँ पर पता लग गया सबको क्या 90Hz screen refresh rate भी होती है मतलब एक normal viewer की बात करता हूँ पहले उनको नहीं पता था कि यहाँ पर display में screen refresh rate भी जो है change होती है लेकिन जब OnePlus 7 Pro लाँच हुआ तो वहाँ पर high segment वाले premium phone आते थे उनको पता लग गया कि 90Hz screen refresh rate भी कोई phone आता है तो देखो है, उसके बाद में जो है, वहाँ पर mind में गूंग गया यहाँ पर कम price वाले phone में मिले तो कितना अच्य रहेगा तो हमने Redmi का K30 देखा, जो कि हमें चाइना में देखने को मिला था उसमें आपको मिली 120Hz refresh rate लेकिन अब इंडिया की बात करते हैं तो Poco X2 के अंदर आपको मिल गया 120Hz refresh rate और उसके लावा जो है, यहाँ पर यहाँ पर कोई वीडियो प्ले करते हैं, यहाँ पर जो fps होता है, वो है 30 fps जैसे कि हमें काफी smoothness दिखाई दे रहा है, अगर fps की कम की बात करो, अगर 30 fps से कम होता है तो हमें smoothness जो है, थोड़ी सी normal दिखाई देगा, अगर आप इसको rotate करोगे इस तरीके से, तो भी आपको थोड़ी सी दिक्कत रसकती है जो कि देखने के अंदर, जो कि अभी यह video है 30 fps पर, और video का मतलब मजाई 30 fps पर आता है तो उसी तरीके से, अगर fps जो है, वीडियो के अंदर बढ़ जाता है, तो smoothness वीडियो की और बढ़ जाती है और उसी तरीके हम बात करते है, अगर screen refresh rate जो है, बढ़ जाएगी तो smoothness आपको जो है, स्क्रीन पर जादा देखेगी कैसा कि अभी हम यहाँ पर देख रहे है, normal phone की बात करते है, 60 hertz पर, जो कि हमने Poco X2 को 120 hertz पर डाल रखा है Redmi K30 को 60 hertz पर डाल रखा है, आपने हमने देखा है, क्योंकि यहाँ पर smoothness देखिए, दोड़ा सा आपको जह difference देखने को मिलेगा मतलब screen refresh कैसे होती है, suppose अभी जो है, मैंने यहाँ पर past किया यहाँ पर मैंने अपनी eyes को close के यह था 60 fps, अब मैंने 90 hertz पर किया, यह 90 hertz, अब 120 hertz के बात करते है, यह दिरे दिर आया 120 hertz, तो आपको समझ में किस में जल्दी आया, मतलब 128 जब दिरे दिर आया ऐसे, तो आपको पैसा आया, 90 hertz में जोड़े से दिर आया, और 120 hertz में और दिर आया, तो जो ज़्यादा smooth लगा, जिसमें ज़्यादा आपको समझ में आया, वो उसको बोलते है 120 hertz, मतलब 120 hertz के बी ऊपर बढ़ दाएगा, तो फिर वो और दिरे हाथ, और दिरे हो जाएगा, मतलब और दिरे हो तो वहाँ पे आपको ज़्यादा smooth मिलता है, ज़्यादा अच्छे से आप आप दिख सकते हैं, जैसा कि मैं यहाँ पे Redmi K30 और Poco X2 को scroll down कर रहा हूँ, आप यहाँ पे देखिए कि आपको difference दिख रहा है, कि यहाँ पे 120 hertz वाला ज़्यादा smooth दिख रहा है, देख अगर मैं य यहाँ पे Realme 6 Pro जो है, वो 90 hertz पे मैं रखा है इसको, जैसा कि आप देखी रहा है, और Redmi K30 जो कि 60 hertz पे है, अब आप यहाँ पे देखिए, मैं इसको scroll down कर रहा हूँ, तो वहाँ पे 60 hertz versus 90 hertz में जो है आपको ज़्यादा difference देखने को नहीं मिलेगा, अब मैं compare करता हूँ 90 hertz versus 120 hertz म पे, 98 वाला है Realme 6 Pro, 128 वाला है Poco X2, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 120 hertz ज्यादा smooth है, लेकिन 90 hertz versus 120 hertz में ज्यादा difference नहीं है, उतना ही difference आपको मिलेगा जो कि 60 hertz versus 90 hertz में मिल रहा था, अगर मैं यहाँ पे lower से, मतलब 60 hertz से, या फिर 120 hertz को compare करता हूँ, तो वहाँ पे आपको जो है, एक huge difference देखने को मिलेगा, मतलब smoothness के अगर हम बात करते हैं, अब यहाँ पे बात करते हैं, budget segment phone की, तो अभी 120 hertz का phone आ रहा है, 16,000 रुभी ब्राइज में Poco X2, अगर देखो, उतना आपका budget है, 120 hertz का, मतलब अगर अगर आपको refresh rate आपको एक अच्छा चाहिए, मतलब आपको लंबे टैम तक phone यूज करना है, तो आप 90 hertz और 120 hertz पही जाएगा, तो ज्यादा श्याद आपको clear हो पाएगा, कि एक मज़ा आ रहा है, सच में ही मज़ा आ रहा है, phone को यूज करने में, और जो यह 60 hertz versus 90 hertz और यह यहाँ पे 120 hertz की बात करते हैं, तो यह जो screen refresh rate और 60, 90, 120 वो दोनों ही format में support करता है, अगर IPS display हो, तो भी वहाँ पे support करेगा, 60, 90, 120, super AMOLED हो, AMOLED हो यहाँ पे, तो वहाँ भी आपको support करेगा, 60, 90, 120, मतलब ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, कि on screen fingerprint की तरह है, मतलब आपे IPS में support नहीं करेगा, मतलब यह जो refresh rate है, वो दोनों ही screen पर support करता है, अब यार हमने यहाँ पे screen refresh rate की बात करी लिए, अब बात करते है, touch refresh rate की, मतलब आज के phone में ऐसा हो गया है, कि touch refresh rate भी आपको अच्छा मिल मतलब आपको अच्छा मिलेगा, मतलब आपको touch refresh rate कीता है, screen refresh rate कीतना है, मतलब यार वो ही दूनिया है, अब आने वाले में, जैसे से technology अपडेट होती रहेगी, हो सकता है कि 120 Hz से भी उपर आपको कम price में refresh rate देखने को मिलेगा, बात करते हैं कि आपको major difference कहाँ पे देखने को मिलेगा, screen refresh rate में, अगर आपको ये game play करते हैं, जैसा कि अभी ये मैं game play कर रहा हूँ, 60 Hz के साथ में, मतलब पोको S2 के अंदर, जो है PUBG install है, 60 Hz आपको refresh rate आपको दिखा दिया है, मैंने यहाँ पर, अब प्ले कर रहा हूँ, 60 Hz refresh rate के साथ में, जैसा कि ये है, अब यहीं पर मै compare करता हूँ, 120 Hz के साथ में, मतलब यहाँ पर 30-40 second मैंने पहले आपको game दिखाया, 60 Hz refresh rate के साथ में, अब यह जो game देख रहा है, 120 Hz refresh rate के साथ में, मतलब यहाँ पर आपको gaming में काफी जादा difference दिखा में मिलेगा, क्योंकि इस तरह के PUBG gaming के बात करते हैं, या फिर online gaming के बात करत हैं, मतलब जो वहाँ पर जो मज़ा आता है न, वोगर higher refresh rate होगा, तो वहाँ पर आपको experience होगा न, वो शायद काफी better होगा, तो बस यह था आज की वीडियो में, hope आख समझ गयोंगे कि refresh rate कितना जरूरी है, touch refresh rate या फिर screen refresh rate, तो बस यह था आज की वीडियो में, उमीद वीडियो पसंद आगा, तो लाइक और शेयर करना मत बूलना, सब्सक्राइब नहीं किया है वे तक हमार चनल को, चलो सब्सक्राइब करें जिसके आफ को latest videos का अप्डेट्स देखने को मिल जाएगा, इतना ही था, आज की वीडियो में वीडियो देखने के लिए बहुत बह जेवाद आपको दिन शुबू, मिलते हैं से किसी अगली वीडियो में